यदि आपसे ये चार व्यंजक हल करने के लिए कहे जाएं तो पहली नज़र में आपको काफ़ी कठिन लग सकते हैं और आप कह सकते हैं कि इनमें काफ़ी समय लगेगा। लेकिन इस वीडियो में हम देखेंगे कि हम कैसे बीजीय सर्वसमिका यानी कि algebraic identities का उपयोग करके इन व्यंजकों को काफ़ी आसानी से हल कर सकते हैं। तो चलिए हम सबसे पहले अपना पहला व्यंजक लेते हैं जो है निन्यानवे का वर्ग। ठीक है, इसे हम कैसे लिख सकते हैं? इसे हम लिख सकते हैं सौ ऋण एक का पूर्ण वर्ग। अब यदि हम इसे ध्यान से देखेंगे तो हमें यहाँ पर एक बीजीय सर्वसमिका याद आएगी। क्या है वो? ए ऋण बी का पूर्ण वर्ग। ठीक है, यहाँ पर हम सौ के स्थान पर ए को देख सकते हैं और एक के स्थान पर बी को देख सकते हैं। इस सर्वसमिका का विस्तार क्या होता है? इसका विस्तार होता है ए का वर्ग धन बी का वर्ग ऋण दो ए बी। ठीक है, यहाँ पर हम ए के स्थान पर सभी जगह पर सौ लिख सकते हैं और बी के स्थान पर सभी जगह पर एक ले सकते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि जो ए ऋण बी का पूर्ण वर्ग है इसका विस्तार हम यहाँ पर लागू कर सकते हैं। तो इसे आगे यदि हम लागू करें तो क्या मिलेगा हमको? ए का वर्ग यानी कि सौ का वर्ग पहले हम लेंगे, इसके बाद धन बी का वर्ग तो ये हो जाएगा एक का वर्ग, और इसके बाद हमें लेना होगा दो ए बी यानी कि दो गुणा सौ और गुणा एक, दो ए बी हो गया ये। और जब इसको हल करेंगे हम तो क्या हो जाएगा? सौ का वर्ग यानी कि एक शून्य शून्य और दो शून्य और लग जाएंगे। धन एक का वर्ग का मतलब हुआ एक और ऋण दो गुणा सौ गुणा एक यानी कि दो सौ। इसे हम हल करेंगे तो क्या मिलेगा हमें? दस हजार में से दो सौ गया नौ हज़ार आठ सौ धन एक यानी कि नौ हज़ार आठ सौ एक। तो ये जो उत्तर हमें मिला ये निन्यानवे का वर्ग है। और इस तरह से हमने देखा कि काफ़ी आसानी से हमने बीजीय सर्वसमिका का उपयोग करके निन्यानवे का वर्ग ज्ञात कर लिया। आइए अब हम अगला प्रश्न देखते हैं जो है छः दशमलव दो का वर्ग। ठीक है, तो पहले हम अपना प्रश्न लिख लेते हैं। क्या है? छः दशमलव दो का वर्ग। तो इसे हम कैसे लिख सकते हैं? छः धन शून्य दशमलव दो का पूर्ण वर्ग। अब यहाँ पर भी हम एक बीजी व्यंजक का उपयोग कर सकते हैं, वो क्या है? ए धन बी का पूर्ण वर्ग। ठीक है, इसका विस्तार क्या होता है? इसका विस्तार होता है ए का वर्ग धन बी का वर्ग धन दो ए बी। तो यहाँ पर हम ए के स्थान पर देख सकते हैं हमें छः मिल रहा है और बी के स्थान पर हम देख सकते हैं कि शून्य दशमलव दो मिल रहा है। तो इस विस्तार को हम यहाँ पर लागू कर सकते हैं। तो यदि हम इसे लागू करें तो हमें क्या मिलेगा? हम इसको लिख सकते हैं ए का वर्ग यानी कि पहले हम लिखेंगे छः का वर्ग, इसके बाद बी का वर्ग यानी कि शून्य दशमलव दो का वर्ग हो जाएगा और इसके बाद दो ए बी यानी कि दो गुणा छः गुणा शून्य दशमलव दो। अब इसे यदि हल करें तो छः का वर्ग हो जाएगा छत्तीस और शून्य दशमलव दो का वर्ग हो जाएगा शून्य दशमलव शून्य चार और दो गुणा छः गुणा शून्य दो यानी कि छः दूनी बारह और गुणा दो यानी कि चौबीस और यहाँ पर एक अंक के बाद दशमलव है तो हम यहाँ पे इसको इस तरह से दशमलव लगा देंगे। इसे यदि हम जोड़ेंगे तो क्या मिल जाएगा छत्तीस और दो अड़तीस दशमलव चार, ये हमें मिलेगा अड़तीस दशमलव चार धन शून्य दशमलव शून्य चार, यानी कि इसे हम हल करेंगे तो अड़तीस दशमलव चार और चार अड़तीस दशमलव चार चार, ठीक है। तो ये हमारा छः दशमलव दो के वर्ग का उत्तर हो गया। आइए अब हम अपना अगला प्रश्न देखते हैं जो है सौ दशमलव पाँच गुणा निन्यानवे दशमलव पाँच, ठीक है। तो चलिए हम अपने पहले अपने प्रश्न को लिख लेते हैं। हमारा जो तीसरा प्रश्न है वो है सौ दशमलव पाँच गुणा निन्यानवे दशमलव पाँच, ठीक है। अब इस प्रश्न को हम कैसे लिख सकते हैं? इसे हम लिख सकते हैं सौ धन शून्य दशमलव पाँच, ये हमारे एक कोष्टक में हो जाएगा, और गुणा दूसरे कोष्टक में सौ ऋण शून्य दशमलव पाँच, इसे हम ऐसे लिख सकते हैं। अब यदि हम हम किसी बीजीय सर्वसमिका का उपयोग करना चाहें तो हमारे पास एक सर्वसमिका है ए धन बी एक कोष्टक में गुणा ए ऋण बी, ठीक है। तो इसका विस्तार क्या होता है? इसका विस्तार होता है ए का वर्ग ऋण बी का वर्ग। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि ए के स्थान पर हम सौ को ले सकते हैं जो दोनों कोष्टक के अंदर है, और बी के स्थान पर हम शून्य दशमलव पाँच को ले सकते हैं, यानी कि ये विस्तार हम यहाँ पर लागू कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं क्या हो जाएगा ये। तो सबसे पहले हमें ए का वर्ग लेना होगा, यानी कि ए के स्थान पे सौ का वर्ग हो जाएगा, और ऋण फिर बी का वर्ग लेना होगा जो कि शून्य दशमलव पाँच है, तो शून्य दशमलव पाँच का वर्ग हो जाएगा ये। अब यदि सौ के वर्ग की बात करें तो ये हो जाएगा एक शून्य शून्य और दो और शून्य दस हज़ार, ऋण शून्य दशमलव पाँच का वर्ग हो जाएगा शून्य दशमलव दो पाँच, और जब हम इसे घटाएंगे तो क्या हो जाएगा नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे दशमलव सात पाँच। तो ये जो है हमें सौ दशमलव पाँच गुणा निन्यानवे दशमलव पाँच का उत्तर प्राप्त हुआ। चलिए अब आखिरी प्रश्न को भी हल कर लेते हैं। तो हमारा आखिरी प्रश्न क्या है? हमारा आखिरी प्रश्न है एक सौ तीन का वर्ग ऋण संतानवे का वर्ग, ठीक है। तो इस प्रश्न को पहले हम लिख लेते हैं। जो हमारा चौथा प्रश्न है वो क्या है? एक सौ तीन का वर्ग ऋण संतानवे का वर्ग। तो इसे यदि हम लिखना चाहें तो हम ऐसे लिख सकते हैं इसे सौ धन तीन का पूर्ण वर्ग और फिर ऋण सौ ऋण तीन का पूर्ण वर्ग। संतानवे क्या हुआ? यदि हम सौ में से तीन घटाएँगे तो हमें संतानवे मिलेगा। अब यहाँ पर बीजीय सर्वसमिका की यदि हम बात करें तो हमें एक बीजीय सर्वसमिका मिलती है ए धन बी का वर्ग ऋण ए ऋण बी का वर्ग, ये हमें मिलती है। और इसे यदि हम हल करें तो ये जो होता है इसका विस्तार चार ए बी होता है। ठीक है, तो यहाँ पर ए हम देख सकते हैं क्या है, सौ है और बी जो है वो तीन है। तो इस सर्वसमिका को हम यहाँ पर लागू कर सकते हैं। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, चार गुणा ए यानी कि सौ और गुणा बी यानी कि यहाँ पर तीन हो जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा, सौ गुणा चार यानी चार सौ गुणा तीन यानी बारह सौ। ठीक है, तो ये जो है काफ़ी आसानी से हल हो गया, एक सौ तीन का वर्ग ऋण संतानवे का वर्ग। तो इस तरह से हम देख सकते हैं कि बीजी सर्वसमिकाओं का उपयोग करके हम इन व्यंजकों को काफ़ी आसानी से हल कर सकते हैं।